तमाम जो अलग अलग राज्य हैं वहां पर पांचों विधानसभा चुनाव हो रहे हैं और 10 फरवरी से मतदान भी होगा और उत्तर प्रदेश में पहले चरण का चुनाव होगा। लेकिन इन सब के बीच आपको बता दें कि दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के घर के बाहर दिल्ली देहात के तकरीबन 300 से ज़्यादा गांवों के जो रहवासी हैं वो, और साथ ही साथ जो बीजेपी का मोर्चा है किसान मोर्चा, वो वहां पर इकट्ठा होगा। 12 सूत्री ऐसी मांगे हैं। तकरीबन 7 साल हुए सरकार, दिल्ली सरकार किसानों को लेकर तरह तरह के वादे कर रही है, लेकिन बकौल नेता प्रतिपक्ष रामवीर सिंह बिधूड़ी अभी एक भी मांग पूरी नहीं हुई है। इन्हीं मांगों को लेकर 9 फरवरी से जो धरना होगा वो किस तरह से चलेगा, कौन-कौन धरने में शामिल होगा, क्या बड़े नेता भी उसमें आएंगे, इन सब पर बातचीत करेंगे बेहद तफसील से। सबसे पहले तो सर ये बताइए कि किस तरह से रूपरेखा होगी कार्यक्रम की और कहां पर धरना होगा, क्या इजाजत ले ली गई है, कौन-कौन लोग शामिल हो रहे हैं?
दिल्ली के मुख्यमंत्री के निवास के बाहर दिल्ली प्रदेश भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के तत्वावधान में ये धरना आयोजित किया जाएगा। दिल्ली प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष श्री आदेश गुप्ता जी का भी मार्गदर्शन इस अवसर पर दिल्ली देहात के तमाम लोगों को मिलेगा। इसकी पूरी तैयारी हमारे दिल्ली प्रदेश भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के अध्यक्ष श्री विनोद सहरावत जी और इनकी पूरी टीम कर रही है। अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली देहात के लोगों के साथ पिछले सात सालों में बहुत सारे वायदे किए हैं। किसान की ज़मीन एक्वायर होगी तो उनको छः करोड़ रुपए से लेकर दस करोड़ रुपया मुआवजा राशि दी जाएगी, लेकिन अभी हाल ही में किसान की ज़मीन एक्वायर की गई है तो सत्रह लाख रुपया एकड़ के हिसाब से मुआवजा राशि दी जा रही है। दिल्ली के किसान सरकार के
रामवीर जी, उन्होंने उन्होंने ये भी कहा है कि लाल डोरा भी बढ़ाएंगे, मुआवजे की राशि भी बढ़ाएंगे। वो तो साफ तौर पर कह रहे हैं, अलग अलग मंचों से वो कह रहे हैं, तो अब दिक्कत क्या है आखिर, अब क्यों जो है इकट्ठा होना पड़ रहा है गांव के लोगों को?
अरे भैया ये बताओ ना, उन्होंने घोषणा कर दी, अरे घोषणा के ऊपर अमल तो करो ना।
हम्म।
क्या सात साल में एक ही गांव का लाल डोरा बढ़ा है क्या? क्या मुआवजा राशि बढ़ी है क्या? क्या आज किसान जो है अपने खेत में ट्यूबवेल लगाना चाहता है, क्या उसको ट्यूबवेल लगाने की अनुमति है? मैंने जो आपको जानकारी दी वो सरकार से जाके पूछिए कि दिल्ली के किसान को कोई मुफ्त बिजली नहीं दी जा रही है। दिल्ली का किसान जो है वो कमर्शियल रेट पे जो है उसको बिजली दी जा रही है। दिल्ली देहात के गांवों में पिछले चार सालों से विकास के नाम पर एक पाई पैसा खर्च नहीं किया गया है। तो ये तमाम मुद्दे हैं। यदि किसान की ज़मीन एक्वायर होती थी उसके बदले में ऑल्टरनेटिव रेजिडेंशियल प्लॉट दिया जाता था, वो केजरीवाल की सरकार ने बंद कर दिया। यदि किसान की मृत्यु हो जाए तो उसके बच्चों के नाम पर रेवेन्यू रिकॉर्ड में ज़मीन ट्रांसफ़र नहीं हो रही है। यदि किसान,
अच्छा, शीला शीला दीक्षित के ज़माने से ये हो रहा है। दो एक्ट हैं जो किसानों के परिवार के लिए ये नासूर साबित हो रहे हैं।
अरे भैया वही तो हम आपको बता रहे हैं, और क्या बता रहे हैं। अब आप कह रहे हैं कि उसने घोषणा कर दी है, अरे घोषणा कर दी है तो उसके ऊपर अमल तो करें ना। खाली घोषणा तो अरविंद केजरीवाल ने ये भी की थी कि यदि किसान जो है उसका जो गेहूं और धान की कीमत केंद्र सरकार जो भी तय करेगी, अब मान लो गेहूं की जो कीमत है केंद्र सरकार ने दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से तय की है, तो अरविंद केजरीवाल ने कहा कि हम 50 परसेंट एक्स्ट्रा देंगे किसान को, मतलब एक हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से अलग से देंगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
और उन्होंने ये भी कहा कि इसके ऊपर 100 करोड़ रुपया हर साल हम किसानों के ऊपर खर्च करेंगे। 2018 से लेकर आज तक उन्होंने एक भी किसान को एक पाई पैसा अलग से नहीं दिया। किसानों का 400 करोड़ रुपया बनता है।
रामवीर जी वो तो वो तो कह रहे हैं कि हमने जो कहते हैं वो करते हैं, कहते थे बिजली पानी फ्री देंगे, दिया दिल्ली में, और पंजाब में भी कह रहे हैं कि हम तो
अरे भैया आप ये क्या, ये मैं आपकी ये सब बातें सुनने के लिए यहाँ नहीं खड़ा हुआ हूँ। आप जो वकालत में करने में लगे हो ना कि बिजली मुफ्त दे रहे हैं, आपको मालूम है बिजली मुफ्त की क्या?
नहीं, मुझे तो लग रहा है कि आपकी आपकी आवाज, प्रतिपक्ष की आवाज वो दबा देते हैं, ऐसा आप कई बार आप कह रहे।
नहीं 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 आपको नहीं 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 आपको आपको दिल, आप आप उनके वकील बन के काम मत करिए और आप मुझे मत समझाइए वो क्या दे रहे हैं। आपको मालूम है दिल्ली में जो बिजली दी जा रही है, आप कहते हैं 200 यूनिट यदि मुफ्त दी जा रही है और उससे ज़्यादा कोई बिजली इस्तेमाल करता है तो आठ रुपये पर यूनिट के हिसाब से दिल्ली सरकार चार्ज करती है कंपनियां। आपको मालूम है जिसके पास कमर्शियल मीटर है वो अट्ठारह रुपये पर यूनिट के हिसाब से बिजली खरीदता है। आपको मालूम है नहीं, और कहे जा रहे हैं साहब वो बिजली मुफ्त दे रहे हैं, बिजली मुफ्त दे रहे हैं। आपको मालूम है किसान, जरा चलिए मेरे साथ गाँव में, आज किसान से कमर्शियल रेट पर।
बिधूड़ी जी, बिधूड़ी जी दिल्ली देहात के जितने किसान हैं सबका नेतृत्व करते हैं, उन्हीं के नुमाइंदे हैं, और साफ तौर पर गुस्सा भी आपने देख लिया। अब 9 फरवरी से इसी गुस्से के साथ, इसी आक्रामक नजरिए के साथ और आक्रामक तेवर के साथ यह मौजूद रहेंगे और बीजेपी के तमाम नेता मौजूद रहेंगे अरविंद केजरीवाल को घेरने के लिए दिल्ली देहात के इस मुद्दे पर। राम किंकर सिंह, दिल्ली।